नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। एक युद्ध किस तरह से दुनिया भर की कूटनीति को प्रभावित करता है, इसकी जिंदा मिसाल है यूक्रेन में चल रहा युद्ध, जो दरअसल चल रहा है रूस, NATO और अमेरिका के बीच। और आप देखिए, शायद यही वजह है कि जिस तरह का क्राइसिस, जिस तरह का आर्थिक संकट यूरोप में आया है, हमने देखा कि ब्रिटेन में लंबी हड़ताल चल रही है, फ्रांस भी इसी तरह की हड़तालों का सामना कर रहा है और इसका सीधा सीधा कनेक्शन यूक्रेन युद्ध से है। वहीं जब यूक्रेन युद्ध चल रहा है, दो अहम समिट्स, दो अहम सम्मेलन होते हैं जिन पर आज हम आपके साथ चर्चा करेंगे। पहला, बेलारूस और रूस के बीच हुआ समिट समझौता। आखिर Putin क्या करने गए बेलारूस और क्या हासिल हुआ बेलारूस समिट से? और दूसरी अहम परिघटना अमेरिका में घटित होती है अफ्रीका समिट को लेकर। अमेरिका अफ्रीका समिट बुलाता है जिसमें 49 कंट्रीज अफ्रीका से जाते हैं। आखिर मकसद क्या? क्या चीन है मुख्य प्रतिद्वंदी? क्या निशाने पर है इस समिट के? क्या हासिल हुआ? इन सब पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर से। प्रबीर, सबसे पहले हमें ये बताइए कि बेलारूस और रूस का जो समिट हुआ है जिसके लिए Putin गए, इसका क्या महत्व है? क्योंकि हम सब जानते हैं कि यूक्रेन युद्ध चल रहा है और उस दरमियान ये जो मीटिंग हुई है, ये जो समिट हुआ है, ये बड़े पैमाने पे कुछ हिस्सों को, विश्व के कुछ हिस्सों को, कुछ ताकतों को काफी परेशान कर रहा है।
कितना परेशान कर रहा है, कितना पब्लिक पब्लिसिटी इस भी बात की है कि रूस और बेलारूस यूक्रेन को अटैक करेंगे जाड़े के वक्त, ये सब तो कहने की बात है, क्योंकि आप जानते ही हैं कि यूक्रेन को लेकर एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा वॉर भी चल रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा सिर्फ एक तरफा है, पर एक तरफा इसीलिए दिखती है कि उनकी ताकत दुनिया की मीडिया में, अमेरिका, NATO जो मुल्कें हैं, उनकी ताकत इस मामले में रूस से काफ़ी ज़्यादा है।
जी।
इस वक्त सोवियत संघ तो बचा नहीं है कि वामपंथी ताकत एक ज़माने में सपोर्ट करते थे, वो भी नहीं है इस वक्त। तो एक हिसाब से मीडिया का कैंपेन होता है, कोई भी चीज़ होता है, Putin न्यूक्लियर अस्त्र दागने वाला है, बेलारूस गया है जंग को बढ़ाने के लिए। हो सकता बढ़े, हो सकता ना बढ़े, हो सकता ये डिफेंसिव मनूवर है। उन्होंने जो कहा है तो उसमें एक अहम चीज़ है जो नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। जैसे NATO की शक्तियाँ न्यूक्लियर ड्रिल्स करते हैं, मतलब कि वो दूसरे मुल्कों के साथ अमेरिका ड्रिल करता है, हालांकि फ्रांस हाँ, फ्रा, फ्रा, फ्रांस और इंग्लैंड के पास तो न्यूक्लियर अस्त्र है ही, पर इसके बावजूद वो दूसरे मुल्कों के साथ जब न्यूक्लियर ड्रिल्स करते हैं, मिलिट्री ड्रिल्स जो प्रैक्टिस करने करते हैं, तब उसमें न्यूक्लियर मिसाइल्स को वो लाते हैं पर उसकी वारहेड मतलब बॉम्ब को नहीं लगाते हैं, इसके अलावा हर चीज़ करते हैं।
सैनिक अभ्यास जो करते हैं,
तो वही उस तरह के न्यूक्लियर ड्रिल्स हम कर सकते हैं इस चुक्ति में, इस एग्रीमेंट में नजर आता है।
तो आपको क्या लगता है कि जो NATO के ड्रिल्स हैं, जो सैनिक अभ्यास हैं, क्योंकि उसको लेकर रूस कई बार आपत्ति भी जता चुका है, बाकी देश भी आपत्ति जताते रहे, क्योंकि इससे एक दबाव पड़ता है और
नहीं, दबाव के बाद बावजूद और एक चीज़ है, जितने आपके न्यूक्लियर इश्यूज पे जो एग्रीमेंट है नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में है, ये ग्रे एरिया कह सकते हैं। ये हो सकता है कि उस नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी में इस तरह के ड्रिल्स और न्यूक्लियर बॉम्ब का हथियार दूसरे देशों में रखना <clears throat> ताकि ज़रूरत पड़ते उन देश भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का खिलाफ है, लोगों का मानना है।
उनको इस्तेमाल किया जा सके। जी।
तो ये सिर्फ जंग की बात नहीं, ये एनपीटी का भी उल्लंघन है, ये लोगों का मानना है।
जी, तो इसमें जो चिंता या जो सवाल उठ रहे हैं इस मुलाकात से और ये जो समझौता हुआ है कि क्या रूस इसी तरह का एक NATO के चुनौती देता हुआ इस तरह के एक ड्रिल की तैयारी, क्योंकि समझौते में भी बहुत साफ-साफ लिखा है कि हम संयुक्त सैनिक अभ्यास करेंगे और हम सब जानते हैं कि वहां पर पहले न्यूक्लियर मिसाइल्स का बेस रहा है बेलारूस में, जब वो सोवियत संघ का हिस्सा था बेलारूस।
करेंगे।
तो ये जो सारी चीजें हैं, क्योंकि खबरों के भीतर खबर सबसे बड़ी यही है कि यूक्रेन युद्ध चल रहा है और अगले साल फरवरी में एक साल पूरा हो जाएगा उस युद्ध को।
हाँ, मैं समझता हूँ कि NATO और रूस के बीच में जो टकराव है उसका दायरा बढ़ रहा है। वो NATO बढ़ा चुका है, लिथुआनिया वगैरह तो बहुत पहले ही NATO में शामिल हुए हैं, उसका बयाने रूस के खिलाफ आता रहता है। हालांकि छोटे छोटे मुल्क हैं, इनके आपस इनके अपने कोई ताकत नहीं है, ये तो सिर्फ भेंपू भोंपू है अमेरिका के।
हम्म।
इसके साथ नॉर्थ नॉर्वे, स्वीडन वगैरह सब शामिल होना चाहते हैं, हो रहे हैं NATO में। ये सब देखते हुए NATO का फॉरवर्ड मार्च जिसे कहते हैं तो जारी है। तो रूस का ये डिफेंसिव है, ऑफेंसिव है यूक्रेन युद्ध के लेके, ये अभी भी बताना मुश्किल है, भविष्य बताएगा।
जी।
भविष्यवाणी आप जानते हैं मैं करना छोड़ दिया, तो ख़ास तौर से इन जंग की जैसी चीज़ों को लेके, क्योंकि एक दो लोगों का जो राय होता है वही बदलाता है इन सिनारियोस को, तो इसीलिए प्रेडिक्ट करना इंसान को मुश्किल होता है, लार्जर प्रेडिक्शन हो सकता है।
आप करने से, हाँ, छोड़ दिया आपने। जी। हम्म।
तो यूक्रेन युद्ध ख़त्म होने का <clears throat> कोई इस वक्त आसार नज़र नहीं आ रहा।
आसार नजर नहीं आया। और विंटर वॉर को लेकर जो तमाम कयास चल रहा है, क्योंकि एक बात तो दिखाई दे रही है कि दोनों ही शक्तियां एक साल तकरीबन हो गया, दस महीने हो गए हैं, दस ग्यारहवां महीना तकरीबन एक तरह से चल रहा है क्योंकि फरवरी में शुरू हुआ था सारा। तो ये विंटर वॉर को लेकर जो सारा कयास चल रहा है, क्योंकि जेलेंस्की भी यूक्रेन के हिस्सों को विजिट करते हैं, उधर Putin जाते हैं बेलारूस, इधर जेलेंस्की जाते हैं, दोनों तरफ खबरें आती हैं, तो ये विंटर वॉर को लेकर जो आशंकाएं हैं कि और तेज हो सकता है, उसकी तैयारी होती दिख रही है क्या आपको?
देखिए, तैयारी तो जंग बढ़ाने की दोनों तरफ से है, NATO की तरफ से भी है। वो आप कह रहे हैं कि और यूक्रेन में हम मिसाइल्स भेजेंगे, पेट्रियट मिसाइल्स भेजेंगे वगैरह वगैरह, तो ये तो जारी है। तो रूस की तरफ से साफ है कि उनका शिकार अगर देखें तो यूक्रेन का मिलिट्री शक्ति को नष्ट करने का वो साफ है। वो उनकी ज़मीनी जितना उनको लेना था वो ले चुके, ज़्यादातर ले चुके, कुछ और भी बचा है डॉनबास इलाके में, पर वो उनका मुख्य लक्ष्य नहीं है।
हम्म हम्म।
उनका मुख्य लक्ष्य है इस जंग में उनकी जो यूक्रेन की जो सामरिक शक्ति है, मिलिट्री ताकत है, उसको कमज़ोर करे और NATO को कमज़ोर करे, क्योंकि NATO की जो भंडार है अस्त्र अस्त्रों की you, Ukraine में वो काफ़ी वो इस्तेमाल कर चुके हैं। अब रूस अमेरिका की अपनी मिलिट्री की जो हथियार रखना चाहिए उसका भी एक हिस्सा वो यूक्रेन भेज रहे हैं।
हाँ, क्योंकि अभी देखिए वो जो बाइडन ने भी कांग्रेस में कहा है, अमेरिकी कांग्रेस में, कि 50 बिलियन डॉलर उन्होंने रखे हैं यूक्रेन युद्ध के लिए ऑफिशियली, जिसको उन्होंने प्लेस
1.7 ट्रिलियन डॉलर की जो बजट है उसमें एक्सपेंसिव एक्सपेंडिचर की, तो उसमें 55 बिलियन डॉलर यूक्रेन के लिए है। और कितना है हमें मालूम नहीं, भूलिएगा नहीं।
क्योंकि बाकी और जो सोर्सेज हैं वर्ल्ड बैंक और
ये तो है ही NATO, और भी मुल्क है, जर्मनी है, फ्रांस है, यूनाइटेड किंगडम है, इन ये भी पैसा और दूसरे सामग्री दे रहे हैं, अब हथियार दे रहे हैं।
तो यानी युद्ध में काफी घी डल रहा है।
कम से कम 100 बिलियन डॉलर की सब्सिडी वॉर में यूक्रेन को मिल रहा है इस वक्त। फाइनेंशियल सपोर्ट, मिलिट्री सपोर्ट सब मुल्कों को मिला के, NATO की ताकतों को मिला के। तो इस हिसाब से दे, देखा जाए, ये इसीलिए मैं लगातार इसको यूक्रेन नहीं, यूक्रेन वॉर को यूक्रेन रूस युद्ध नहीं मानता हूँ, इसको NATO वर्सेस रशिया जो यूक्रेन के ज़मीन पे और यूक्रेन की सेनाओं को लेके हो रहा है।
NATO और रूस का, हम
हकीकत यह है कि कोई भी जंग अच्छा नहीं है दुनिया के लिए। कोई भी जंग जो जिसमें NATO और रूस दोनों जिनके पास न्यूक्लियर हथियार है अच्छा नहीं है, पर जंग चल रहा है और अभी कोई शांति की आसार नज़र नहीं आ रहा है।
जी निश्चित तौर पे। अब हम चलते हैं अमेरिका अफ्रीका समिट सम्मेलन की तरफ। यह एक ऐसा सम्मेलन है जो अफ्रीका के बारे में हुआ, लेकिन हुआ अमेरिका की धरती पर। क्यों बाइडन अफ्रीका नहीं जा सकते थे, क्यों सारे देशों को वहां बुलाया गया, इसकी कहानी क्या है?
देखिए, ये ऑप्टिक्स की बात है। देखिए कैसे दिखता है दुनिया को, क्योंकि शी जिनपिंग गए वेस्ट एशिया गए, वहाँ पर गल्फ कंट्रीज के साथ मुलाकात की, ठीक है ना, सऊदी अरेबिया तो गए ही है, तो एक ऑप्टिक्स दिखती है वहाँ पे।
गल्फ मुल्कों के साथ मुलाकात की, गल्फ उनकी जो कमीशन है उनके साथ मुलाकात की, तो ऑप्टिक्स है कि हम वहाँ गए, ठीक है ना, यहाँ पर बुलाया आप आओ, तो ये ऑप्टिक्स की तरफ से, ऑप्टिक्स के हिसाब से ये अच्छा नहीं दिखता।
यहाँ पे शहनशाह ने बुलाया,
और इसमें अफ्रीकन मुल्क गए पर उनको बहुत अच्छा नहीं लगा होगा कि हमें तो आके लेक्चर देते हैं, हमारे मुल्क में आके उनके जो नेता हैं, मिनिस्टर्स जो हम कहेंगे, वो भ्रमण किया अफ्रीका और जाके ऐसे ऐसे करके धमकाया उनको कि आप न्यू यूक्रेन पे रूस के साथ संबंध कैसे रख रहे हैं, नहीं करना चाहिए। ये बहुत लेक्चर दे के आए जिस पे काफ़ी विरोध प्रकट किया। साउथ अफ्रीका में हुआ, केनिया में हुआ, इन जगहों पे इसका विरोध हुआ। सीनियर मिनिस्टर्स वहाँ के भी जवाब दिए इसके कि ऐसा हमें लेक्चर मत कहिए, हमें मालूम है क्या करना है नहीं करना। पर वहाँ पर पचपन मुल्क है अफ्रीका में, उनचास मुल्कों को बुलाया, पांच को नहीं बुलाया, एक को तो रिकग्नाइज नहीं करता और चार को जो है उस देश के हिसाब से सैंक्शन है उनको नहीं बुलाया और सबको बुलाए। सब उनके जो कहेंगे प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर नहीं गए, दूसरे लेवल के भी डेलीगेशन हेड्स थे, पर कुल मिला के एक ऑप्टिक्स तो बना कि सब आए वहां पर, इतने मुल्क आए। निकला क्या? निकला ये है कि पचपन बिलियन डॉलर की उन्होंने कहा है कि हम एड देंगे या कमिटमेंट किया उन्होंने।
कमिटमेंट किया उन्होंने,
इन कमिटमेंट के पीछे क्या है, कितना आएगा और कितना जाएगा, ये तो इतिहास ही बताएगा। इस वक्त सिर्फ कमिटमेंट है, वो देख लीजिएगा। पचपन बिलियन डॉलर यहाँ पूरे अफ्रीकन मुल्क, पूरे अफ्रीकन महादेश पर कमिटमेंट दिया गया।
जो इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है, इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है
इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है जिसका पॉपुलेशन करीब भारत चीन के बराबर हो रहा है, ठीक है ना, पचपन देश है, इसका कमिटमेंट वही है यूक्रेन एक देश का, ठीक है ना।
जी। हम्म, एक देश में युद्ध के लिए जितना दे रहे हैं सपोर्ट के लिए, तकरीबन उतना ही इतने देशों के लिए कमिटमेंट कर रहे हैं।
और जबकि अफ्रीका का विध्वस्त होने के पीछे सब यूरोपियन मुल्क, वेस्टर्न यूरोपियन मुल्क और अमेरिका शामिल है उस लूट की, अफ्रीका की,
जिस तरह से पूरे, हाँ, पूरी गुलामी में उसको ढकेला और वहां से नेचुरल रिसोर्सेज का शोषण किया।
अफ्रीकन जो कहते हैं लूट ऑफ अफ्रीका जो शुरू होता है रियली, स्लेव ट्रेड वगैरह तो हुआ ही है पहले सब उनके समाज विध्वस्त करने के लिए, पर एटीज़ के बाद स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका कहा जाता है। नक्शे में लकीर खींची जाती है कौन मुल्क कितना कब्जा करेगा अफ्रीका की, वो बंटवारा होता है। बाकायदा एक मीटिंग बुलाई जाती है यूरोप में जिसपे बैठ के वो लकीर खींचा गया था मैप से और उसके आधार पर स्क्रैम्बल ऑफ अफ्रीका शुरू होती है। तो ये इतिहास में आपका रेपरेशन की बहुत दूर की बात है, एक टाइड एड होता है, आप इतना लीजिए हमसे, पैसा लीजिए पर खरीदिए हमसे ही, तो वो हम वापस ले लेंगे, इस तरह से चलता है।
जी।
पर इस सब देखते हुए चीन की जो क्या कहेंगे ऑप्टिक्स है अच्छा इसीलिए रहता है कि उनके लीडर्स अफ्रीका जाते हैं, वहाँ जाके घोषणा होती है, वहाँ बातचीत होती है, बुलाने का काम जो है इस तरह से नहीं होती। तो ये वाकई जो है कि उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में चीन पहले सोवियत संघ शामिल हुआ करते थे, पर इस वक्त जो है अफ्रीका की डेवलपमेंट के जब बात आती है उसके एवज में बेसिस कितनी होगी, अफ्रीका के मानचित्र देख लिए हमारे पास है इसमें जो दिख रहा है तो उस पर कितने बेसिस है देख लीजिए, कितने देशों के अमेरिका ने सैंक्शन कर चुके हैं वो भी देख लीजिए, कितने जगहों पे जंग चल रहा है जिसके पीछे अमेरिका, फ्रांस, यूके ऐसे देश उसमें शामिल है, ये देख लीजिए।
जी। यूके हम्म।
तो ये सब देखते हुए अफ्रीका की छवि इस वक्त, अफ्रीका के पास अमेरिका की छवि उतना उज्जवल नहीं है जो वो खुद समझते हैं।
हम्म। जी तो लेकिन ये जो समिट है और समिट से जो कमिटमेंट है उससे बड़ा आपको लगता है कि जिस तरह से यूक्रेन युद्ध में एक कमिटमेंट चाहिए था उसका भी एक दबाव बना है इस समिट से, ये दबाव बनाने की कोशिश की गई है?
किसने दवा बोला?
अमेरिका अमेरिका जो आ, हम पहले डिस्कस कर रहे थे कि NATO के पक्ष में लोगों को ले जाने वाला था।
अच्छा देखिए, हाँ ठीक है।
हम्म, ये मैं सवाल रिपीट कर देती हूँ। हम्म। इस समिट के पीछे क्या आपको लगता है प्रबीर की जिस तरह से NATO के पक्ष में जो यूक्रेन युद्ध चल रहा है उसमें अफ्रीका के देशों को दबाव जो बनाया जा रहा था उसकी भी कुछ कूटनीति चली है क्या?
देखिए इस पे मुझे लगता है कि चीन उनका मेन कॉम्पिटिटर है अफ्रीका में। अफ्रीका की हैसियत जो है सबसे ज़्यादा है खनिज संपद, वहाँ पर संपदा बहुत है, ख़ास तौर से कांगो जैसे मुल्क में, नाइजीरिया में तेल की संपद है, कांगो में मिनरल्स की बहुत बड़ा भंडार है। तो ये मैं हर मुल्क पे के बारे में नहीं कह रहा हूँ, पर ये सब देखते हुए उनकी रॉ मटेरियल्स की बहुत बड़ी भंडार जो अफ्रीका में है उसकी अमेरिका का और यूरोप की दृष्टि है इसमें।
जी।
उसमें कंपटीशन चीन से है, क्योंकि चीन अफ्रीका में इन्वेस्टमेंट बाकायदा कर रहा है, उनकी नेशनल स्टेट जो है उनको इन डेवलपमेंट्स को मदद कर रहा है, और ख़ास तौर से जो ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत है अफ्रीका की, चाहे वो हार्बर्स हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हार्बर्स हो, रोड्स हो, रेलवेज हो, उसकी मदद कर रहा है।
जी। इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग में।
तो माइंस की सबकी उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से अफ्रीका की जो कंपटीशन है वो ज़्यादा चीन से है अमेरिका के लिए, और वही कंपटीशन के लिए समिट किया गया है। NATO और यूक्रेन वॉर इसका हिस्सा है, पर वो इतना बड़ा हिस्सा नहीं है जो चीन के साथ कंपटीशन, जो सेकंड वॉर जो खुला है, इकोनॉमिक वॉर हम कहते हैं, तो You economic war का हिस्सा है।
हम्म। जी।
फिजिकल यूक्रेन युद्ध में इसकी इतनी अहमियत मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर है। इन्होंने ज़रूर आके, मैंने कहा, उंगली नचा के कहा कि आप रूस के खिलाफ हमारे सैंक्शंस में क्यों नहीं शामिल हो रहे हो वगैरह वगैरह, पर वो मुख्य इशू इसमें नहीं है। मेरा ख्याल से दूसरा पहलू जो है,
मुख्य मकसद ये है कि अमेरिका, चीन का जो वर्चस्व बढ़ रहा है, दबदबा बढ़ रहा है, उसे कैसे काउंटर किया जा सके।
चीन का इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है। दबदबा मैं नहीं कहूँगा कि, क्योंकि ट्रेड एक इक्वल रिलेशनशिप है, पर दबदबा तब होता है जब आपके पास अमेरिका जैसे बेसेस हो जो दूसरे देशों में है। चीन की कोई बेस अफ्रीका में एक जगह छोड़ के, जिसमें वहाँ पर अमेरिका बेस भी है, वो क्योंकि वो इस वक्त सोमालिया जहाँ पर सरकार नहीं है लोग कहते हैं, तो उसके वहाँ पर है।
जी। हम्म।
इसके अलावा हर जगह पे बेसिस अमेरिका का है, चीन का कोई बेस नहीं है।
हम्म।
दबदबा तब बनता है जिसके पीछे बंदूक होता है, बंदूक होता है।
सैन्य सैन्य आधार हो जाता है। जी।
और फ्रांस की भी बहुत मिलिट्री इंटरवेंशन अफ्रीका में रहा है, बहुत है।
कुछ देशों में तो बहुत, हाँ,
और उन्होंने मेरे ख्याल से करीब 30-35 बार उन्होंने पिछले 50-60 साल में फ्रांस मिलिट्री इंटरवेंशन किए हैं, हस्तक्षेप किया है।
इंटरवेंशन, हस्तक्षेप किया उन्होंने,
और इस वक्त जैसे मैंने कहा कि अमेरिका के पूरा दुनिया में करीब 700 से 900 बेसेस है, सिर्फ एक ही मुल्क है जिसके पास इतने सारे बेसेस है।
सैन्य आधार है।
उसका द्वितीय स्थान अगर कोई है तो तीन बेस या एक बेस वाला देश मिलेगा आपको। तो ये देखते हुए दबदबा का इसलिए अमेरिका का इसीलिए ज़्यादा है, और दूसरा नंबर स्थान आता है फ्रांस का अफ्रीका में।
जी।
तो ये एक पहलू है और इकोनॉमिक पहलू दूसरा है जिसमें चीन का एक क्या कहेंगे काफ़ी इन्फ्लुएंस बढ़ा बढ़ा है, अफ्रीका असर बढ़ा है।
जी। प्रति हाँ, असर बढ़ा है, प्रतिस्पर्धा भी बढ़ी है। जी।
पर और क्योंकि एक इकोनॉमिक ज़रूरत है अफ्रीका की डेवलपमेंट की, चीन उसको पूरा कर रहा है, उसको डेवलपमेंट में मदद भी कर रहा है और अपना खनिज संपद जो चीन को चाहिए उसको वहाँ से ले रहा है।
जी।
तो ये जो चीज़ है इसके खिलाफ अमेरिका का मेरे ख्याल से ये समिट मूलतः है, पर उसके साथ साथ पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस तो अफ्रीका की रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है, चाहे वह रूस और बेलारूस की समिट हो या अमेरिका और अफ्रीका की समिट हो, इन सब का मकसद है कि किस तरह से अपना दबदबा, अपना आधिपत्य, अपने बिजनेस इंटरेस्ट तमाम उन देशों पर स्थापित करना जहां पर बहुत बड़ी संपदा है, प्राकृतिक संपदा है, जिसका बहुत लंबा इतिहास लूट का रहा है। और इसी बीच जब युद्ध चल रहा है तो हम देख रहे हैं कि युद्ध को लगातार आगे बढ़ाने के लिए किस तरह से उसकी फंडिंग हो रही है, जो हम सब के लिए खतरनाक है। इस पर हमारे साथ नजर बनाए रखिए, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।